Hello Friends, मैं हूँ प्रेंस तो सौगत करता हूँ आपका Magnet Brains में हम क्या देख रहे हैं, तो हम basically class 11 में mathematics का अपना chapter differentiation देख रहे हैं जहाँ पर हम क्या discuss कर रहे थे तो last lecture में हमने parametric form of differentiation को solve किया था अब यहाँ पर आपके लिए क्या है? एक नया topic differentiation के start होने वाला है, जो कि और भी जादे important है यह आपका क्या है? logarithmic form of differentiation अब logarithmic form of differentiation की detail में जाने से पहले यह समझते हैं कि इसकी जरूरत क्यों पड़ी? अगरी क्या requirement थी कि मुझे इसका रुख करना पड़ा? उसके बाद हम समझेंगे कि कहा कहा सवाल को देख के हम judge करेंगे कि यहाँ मुझे logarithmic लगाना है और यहीं पे एक logarithmic का shortcut देखेंगे वो shortcut आपको exam में directly use नहीं करना लेकिन अपने answer को check करने के लिए या फिर competition के सवाल को बनानी के लिए use करना है बात clear होगी जितनी बोली इतनी सारी चीजे lecture में discuss करेंगे सबसे पहले सबसे पहला point point यह है कि आखिर इसकी जरूरत क्यों पड़ी क्या differentiation में इतना पढ़ा था वो काफी नहीं था कि एक नहीं चीज पढ़ने की जरूरत पड़ी आप खुद realize करोगे सवाल को देखो मैं आपको कह रहा हूँ कि y x की power x है और मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि मुझे y dash बताओ तो क्या बताओगे आप कहोगे कि सर इस सवाल को जब मैं देख रहा हूँ तो मुझे क्या दिख रहा है ना मैं इसको पूरा का पूरा x की power n बोल दू कि इसको मैं differentiate करके n into x की power n minus 1 बता दूँगा यानि कि मैं इसको ना तो पूरा का पूरा variable की power constant बोल सकता हूँ और सर मैं इसको ना पूरा का पूरा a की power x बोल सकता हूँ कि इसका differentiation मैं a की power x log a to the base ही बता दूँगा कि sir, ना ये पूरा ये form है, ना ये पूरा ये form है, क्योंकि दोनों में से कोई भी एक form रहता, तो बड़ी आसानी से, बहुत सारी चीजे पढ़ चुके हैं, उसकी मदद से हम इसका differentiation बता देते, ये actually में दोनों का combination है, और इस combination का differentiation अभी तक सर मैंने पढ़ा ही नहीं है, तो इतना तो realize हो गया सवाल को देखके कि कोई नई चीज है, तो बनाने का भी तरीका कोई नया ही होने वाला है, तो यहीं पर किसका concept आता है logarithmic form of differentiation का, तो सबसे पहले सवाल का जवाब मुझे मिल गया, अब दूसरा सवाल, कि सवाल को देखके कैसे judge करेंगे कि logarithmic differentiation का सवाल है, तो judge करने के तरीके आपके सामने हैं, ध्यान से देखते जाना, पहले इसको note करो, अब देखो, कहीं पे भी आपको, क्या दिखे, कहीं पे भी आपको अगर किसी function की power में same function दिख जाए, या आपको कहीं पे भी किसी function की power में कोई दूसरा function दिख जाए, तो तुरंद क्या समझ लेना, कि ये logarithmic form of differentiation के methodology से ही solve होने वाला है, क्या मैंने कह दिया, कहीं पे भी किसी भी सवाल में, किसी भी तरीके से, आपको किसी function की power में same function, या फिर किसी function की power में कोई दूसरा function दिख जाए, किसी भी तरीके से दिखे, मतलब सर, logarithmic differentiation यूज़ करना पड़ेगा, कुछ example देखके इस चीज़ को realize करते हैं, जैसे सबसे पहले जो मैंने सवाल देखा, मुझे dy बे dx निकालना है, और तुरंद मुझे दिख रहा है, right hand side में, function की power में same function है, सर ने कहा था, logarithmic का concept लगेगा, आगे, दूसरे सवाल में तो दोनों तरफ ही मुझे कुछ function की power function दिख रहा है, मतलब सर, अभी पता नहीं कैसे, लेकिन logarithmic का concept लगेगा, तीसरे सवाल को देखा, e की power x into sin x cube, यहां सर कहीं नहीं लगेगा, यहां logarithmic की ज़रूत नहीं है, लेकिन जैसे ही मैं अपने right side जाता हूँ, तो मुझे clearly क्या दिख रहा है, tan x की power max, function की power में कोई दूसरा function, सर logarithmic किसी ना किसी तरीके से तो लगेगा, कैसे अभी फिलाल पता नहीं, अब जब मैं last सवाल में आ रहा हूँ, तो last सवाल में कहीं पे भी function की power function नहीं है, फिर भी लोग arithmetic लगा सकते हैं, अब इसको बाद में discuss करेंगे, मतलब at least 1, 2 और 3 को देख के clear है, कि पहली variety लोग arithmetic की, और यही मेरी main variety है, 90% सवाल इसी format में आपको दिखेंगे, कि function की power function, या तो same या तो different, लोग arithmetic का concept लगेगा, clear है, अब सबसे simple variety से, अब अपने third सवाल पे आते हैं, क्योंकि दो सवालों को हमने जवाब ढूंड लिया, third क्या, कि किस तरीके से solve करेंगे, क्या methodology है, तो अब ध्यान से सुनना मेरी बात, सबसे पहली variety की methodology समझते हैं, तो सबसे पहली variety जो आपको मिलेगी, वो simple इस type की मिलेगी, y is equal to कोई function की power function type की, क्या मैंने कह दिया, सबसे simple variety आपको इस type की मिलेगी, y is equal to function की power function format की, क्या तरीका होता है solve करने का, तो ध्यान से सुनो, हम क्या करते हैं, सबसे पहले दोनों तरफ लोग लेते हैं, क्या करते हैं, दोनों तरफ लोग लेते हैं, तो taking log both sides, सब मेरी बात को एक-एक बात को ध्यान से सुनना, तो जैसे ही आप दोनों तरफ log लोगे, तो यहां आपके पास हो जाएगा log y to the base e, और इस तरफ log लिया, तो आपके पास आजाएगा log base e, x की power x, clear है, अब जैसे ही हम आगे गये, तो मेरे पास आगया log y to the base e, is equal to, आपको पता है, कि log में इस वाले term की power में, जो भी रहता है, तो log की property उसको multiply में आगे भेज देती है, यानि यह बन जाएगा x into log x to the base e, और हम इस point पे आजाते हैं, यही advantage होता है logarithmic लगाने का, यह क्या करता है, function की power function को function into function में बदल देता है, देखो क्या हो गया interesting, function की power function को इसने क्या किया, function into function में बदल दी, और हम function into function, यानि UV का form बहुत अच्छे से solve करना जानते हैं, clear है, तो यह advantage होता है मेरे logarithmic form का, तो कहीं पे भी, आपको किसी भी तरीके से function की power function मिले, अभी आगे solve नहीं करोंगा, बस बात सुनना ध्यान से, अब मेरे पास एक equation है, जो आपके y और x के terms में, या फिर मैं कहलो, मेरे पास एक relation है, जो x y के terms में, मैंने अल्रेड़ी आपको बताया है, वो सारे concept जहां पर मैंने यह discuss किया था, कभी भी आपको एक relation मिले x y में, और वहां से आपको अगर dy by dx पूछा जाए, तो आप क्या करते हो, आपको बहुत अच्छे से पता है सर, कि कभी भी एक x y में relation हो, चाहे वो कुछ भी हो, अगर उसकी मदद से dy by dx निकालना होता है, तो बहुत simple है, x के respect में differentiate करना है न, तो equation के दोनों side, x के respect में differentiate कर देते हैं, solve करेंगे, आपको पता है, कि आपके पास dy by dx के terms आने लगेंगे, उनको एक तरफ करते हैं, dy by dx common लेते हैं, और dy by dx की value बता देते हैं, कहानी खत्म, क्योंकि इसके आगे आपको solve करना बहुत अच्छे से आता है, तो क्या दिखा यहां पे, log के differentiation के concept में पहले, log का concept यूज हुआ, उसके बाद पढ़ा हुआ, एक differentiation का concept यूज हो गया, जहां पे हमने, यह equation form या relation form of differentiation को अड़री डिसकस किया था, तो अगर हर चीज़ को एक बार repeat करूँ आपके लिए, तो यहां पे क्या करेंगे, जहां आपको कुछ function की power function दिख जा, तो तुरंट क्या करते हैं, दोनों तरफ log लगा देते हैं, तो वो function की power function को log की property के खारण, function into function के format में बदल देता, और आपके पास एक relation आने लगता है, x और y के term में, और आपसे पूझा भी जा रहा है dy by dx, तो आपको पता है कि इस type के relation को solve करने का तरीका यह होता है सर, कि equation के दोनों side balance करने के लिए, x के respect में differentiate कर देते हैं, तो automatically मुझे dy by dx का term दिखने लगेगा, उसके बाद जैसे हैं dy by dx का term दिखेगा, तो dy by dx के terms को एक साथ कर लेंगे, और उसके बाद वहाँ से dy by dx की value बता देंगे, जो मुझे originally पूछा गया था, यहां तक कोई doubt, इसको पहले note करूँ, अब देखों यहाँ आप, तो 3 से 4 सवालों का जवाब मिल गया, अब सवाल यह है last, कि पूरा proper procedure क्या है, तो देखो हर type को एक एक करके, बड़े आराम से डिसस करेंगे, तो मेरी बात को ध्यान से सुनना, हर type को properly हम discuss करेंगे, लेकिन यहाँ पर हर type को solve करने का एक overview आपको देदेता हूँ, सबसे पहला type तो आपको यहीं पर समझ में आगया, कैसे solve होगा, अब जिकों जो दूसरा type को आपको मिलेगा, उसमें क्या होगा, आपको function की power function एक side नहीं, सीधे equation form में दोनों side मिल जाएगा, x की power y is equal to y की power x, find dy by dx, तो क्या दिख रहा है, function की power function का format आपको दोनो side equation form में दिख रहा है, इसको भी बनाने का exactly same approach होने वाला है, कोई difference नहीं, दोनों तरफ log ले लेंगे, equation आ जाएगी, या फिर कहलो relation आ जाएगा x y के terms में, वहाँ पे अब जो relation आएगा, मुझे पता है कि मुझे dy by dx निकालना है, मतलब मुझे x के respect में differentiate करना पड़ेगा, तो x के respect में differentiate कर देंगे दोनों side, again dy by dx के terms आने लगेंगे, terms को एक साथ करेंगे, dy by dx की वहाँ से value हम बताएंगे, इतना clear हुआ, अब यह आपकी third variety, और यहाँ थोड़ा सा twist हाता, अब ध्यान देना, third variety में मैं क्या देख रहा हूँ, कि मेरे पास, जो section है, उसमें मुझे observe हो रहा है, कि एक normal function है, दूसरा function की power function है, एक normal function है, दूसरा function की power function है, अब देखो यहाँ क्या होगा, इस तरफ आपके पास आगया, log of e की power x, sin x cube, plus tan x की power x, इस टाइप से कुछ आजाएगा, अब देखो, अब तुम इसमें कुछ कर सकते हो, क्या यह बताओ मेरे को, सोच के 2 मिनिट, सोच के बताना, कि क्या problem create हुई, problem यह create हुई sir, कि जैसे ही मैंने दोनों तरफ log लिया, तो उस तरफ तो ठीक है, इस तरफ log के अंदर, एक function, plus minus sign के साथ, कोई दूसरा function का form है, जहां पे उन में से कोई एक function, या एक से ज़ादा भी हो सकता है, वो function की power function में है, तो हमने यह देखा था, अभी तक log लगाते समय, कि जब function की power function रहता था, तो log लगने के बाद, वो power multiply में आ जाता था, UV में बदल जाता था, इसी वज़े से, वो solve करना अब आसान हो जाता था, लेकिन, यहां पे क्या हुआ, कि अब आप वो वाली property नहीं लगा सकते, क्योंकि यह अकेला log के साथ, यह term नहीं है, log के साथ अब दोनों term आ गए है, तो यहां पे मैं log a plus b की, कोई property तो जानता ही नहीं हो, मैं log a into b जानता हूं, log a plus log भी होता है, लेकिन, मैं ध्यान रखना, log a plus b, या log a minus b की, कोई property नहीं जानता, तो इसको मैं कुछ भी करके, ऐसा नहीं कर सकता, कि यह power वाली चीज आगे multiply में आजा, और यह मेरे लिए बहुत दिक्कत का सबब है, इसी वज़ा से यह मेरे लिए solve नहीं हो पा रहा, तो यहां से क्या problem आपको लगी, सर सीधे दोनों तरफ लोग लगाने से काम नहीं हो, वा तो क्या problem, इस problem का हल क्या होना चाहिए, क्या सोचोगे as a student, आपको खुद इसका answer देना चाहिए, क्या हल सोचोगे, तो देखो आपको हल क्या होगा, हल सिंपल सा यह है सर, problem सिर्फ किसकी वज़ा से यारी इसकी वज़ा से, यह अकेला होता तो काम हो जाता ना, तो बस यहीं पर इसका answer चुपा है, क्या करते हैं अब ध्यान से सुनना, तो इस सवाल को बनाने का सबसे सिंपल तरीका होता है, कहीं पे भी यह observe करो, कि आपके कास कोई function के साथ, plus minus में कोई function की power में function का format दिखे, कभी भी इस format में दिखे, कि एक सिंपल function है, या फिर मानलो ये भी कोई function की power function है, कुछ भी रहे, ये भी कोई मानलो आपका function की power function है, कभी भी इस तरीके से आपको दिखे, कि plus minus sign के साथ, ये power वाले function जुड़े हैं कभी भी आपको दिखे plus minus sign के साथ ये power वाले function जुड़े है या कोई simple function power वाले function के साथ जुड़ा है कहीं पे भी plus minus sign के साथ तो बनाने का approach देखो क्या होता है approach ये होता है कि उसमें जितने term है ना मालनो plus minus के साथ 3 term है एक term, दो term, तीन term ऐसे करके तीन term है तो आप हर term को एक अलग-अलग variable का नाम दोगे example के लिए इसी सवाल को मैं देखता तो ये क्या है दो term से मिलके बना है पहले term को मैं यू बोलूँगा मेरी मर्जी आपकी मर्जी ये पी बोल सकते हो दूसरे term को मैं वी बोल दूँगा अब मेरी बात को धिहान से सुनना अब मैं क्या करूँगा सबसे पहले यू का differentiation करूँगा x के respect में यानि कि मैं du by dx निकालूँगा फिर मैं v का differentiation करूँगा x के respect में यानि कि मैं dy by dx निकालूँगा और उसके बाद उन दोनों को अब जोड दूँगा तो मेरे पास automatically dybdx आ जाएगा तो यहां से क्या सीखने को मिला कभी भी इस तरीकी का format दिखे कि power वाले function एक दूसरे से plus minus sign के साथ या तो attached हो या एक simple function power वाले function के साथ plus minus sign के साथ attached हो तो वहां directly कभी log नहीं लगाते split करके लगाते हैं यानि इसको एक अलग function माल लेते हैं उसको एक अलग function माल लेते हैं तब दोनों को अलग-अलग differentiate करते हैं और वहां से dybdx बताते हैं जब हम already solve करेंगे तो इस बात को हम वहाँ डिटेल में बहुआँ पर discuss करेंगे यहां पर एक overview मिल गया अब सबसे last वाला पर आते हैं जो सबसे interesting है यहां कहीं पर भी function की power function का जंजटी नहीं है e की power x function की power function नहीं है constant की power function है तो उससे confuse मत होना तो इससार इसमें कहीं पर भी function का term नहीं है फिर भी sir क्यों log लगाएंगे आप बोल रहे थे कि आपने इसको यहां पर लिखा है मतलब आप इसको log के तरीके से बनाना चाहरे हैं अब मेरी बात को ध्यान से सुनना अगर मैं नॉर्मली तुमको अभी कह दूँगा कि सवाल कर डीवा पर डीएक्स निकालो ना तो आपके पसीने निकल जाएंगे क्यों क्यों कि देखो कितना complicated function है overall u by v का form है u bhi 3 function के product से मिलके बना है v bhi 2 function के product से मिलके बना है यहीं पे तो log काम आया log क्या करता है देखो log बस यह नहीं है कि power वारे चीज़ को आगे लाके हमारे लिए चीज़े असान कर देता है log की एक और खासियत होती है एक तो log किसी चीज़ को power को आगे में ले आता है property लगने के कारण जिससे वो चीज़ handle करना असान हो जाती है और दूसरी चीज़ कि कभी भी हमारे पास multiply और divide में mix होगे complicated चीज़ होती है तो log की हम property जानते हैं कि a into b log a plus log b a by b log a minus log b यानि multiply divide वाली चीज़ को log plus minus में convert कर देता है और मुझे बहुत अच्छी से पता है कि plus minus वाले terms को differentiate करना जादा असान है किसके comparison में तो u into v या u by k f ke form के comparison में तो यहां से एक नई चीज़ सीखी कहीं पे भी exam में मुझे कोई complicated function दिखे जो u v का हो ना तो वहां तुरंत log का सोचेंगे क्यों sir क्योंकि log उसको plus minus में convert करके असान कर देगा उसके बाद से फिर वही राम कहानी कि log y is equal to log of this दोनों तरफ log लगाया अब मेरे पास देखो क्या हो जाएगा log a into b into c divided by d into e तो यह बन जाएगा log a plus log b plus log c minus log d minus log e तो 5 log आ गए और plus minus sign के साथ आ गए अब उनको दोनों तरफ x के respect में differentiate कर दूँगा relatively बहुत easier हो जाएगा solve करना किसके comparison में अभी normally uv या u by b लगा के solve करता तब तो इतनी variety हमें देखनी है basically यहाँ पे अगर इतना आप समझ गए हो तो अब मैं आपको जितने भी lecture लूँगा log के ना तो आपको कभी दिक्कत नहीं होगी कोई problem नहीं होगी क्योंकि यहाँ पे हर एक सवाल का detail हम देख चुके हैं जो मागे देखने वाल है in fact इस point पे तो आप आप खुद भी log के सारे सवाल try कर सकते हो solve कर सकते हो लेकिन हम काफी अच्छे अच्छे variety के सवाल लेंगे और आपके concept को और clear करेंगे और देखेंगे क्या-क्या variety सवालों की यहाँ बन सकती है क्योंकि concept पढ़ना एक बात होती है उसको सवाल में apply करना या देख पाना या चेक कर पाना कि क्या वह apply हो रहा है एक दूसरी बात तो मिलेंगे नेक्स लेक्चर में सवालों की सीरीज के साथ तो I hope आपको जितना यहां बताया वह clear है सारे concepts clear है कहीं पे भी लगा कोई भी detail आपको clear नहीं हुआ पाच उस point पे lecture फिर से देके फिर भी clear नहीं होता comment section ने बताए तो आज के पढ़ाएंवे notes आप हमारी official website magnetbase.com से download कर सकते हैं जिसका link वीडियो के description में है magnetbase.com पे आप वो class 4 से लेके 12 तक सारे subjects और courses मिल जाते हैं वो भी systematic order में arranged Thank you